क्या आपको पता है कि आप जिस किटकेट को खा रहे हैं वो एक चोकलेट नहीं बलकि एक वेफर है जी हाँ तो ये बात ज्य साल 1909 में कि जब भारत में चोकलेट पर 20% टेक्स लगता था जब किटकेट को टेक्स देने की बारी आई तो किटकेट ने भारत सरकारों गह दिया क किटकेट चॉकलेट नहीं बल्कि एक वेफर है जिसके उपर चॉकलेट लगा हुआ है और आखिर में यहां मापला कोट में चला गया जहां पर किटकेट की जीत हुई और कोट ने ये भी कहा कि सभी चॉकलेट्स में कोको होता है लेकिन हर कोको का प्रोडक्ट चॉकलेट नही झाल झाल झाल